डियर लर्नर्स, प्लेट टेक्टोनिक्स वीडियो श्रृंखला के भाग तीन के आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अपसारी सीमाओं पर क्या होता है, what happens at divergent boundaries. इस श्रृंखला के पहले वीडियो में मैंने आपको प्लेट्स क्या होती है और प्लेट विवर्तनिकी क्या है इसके बारे में बताया था, और दूसरे वीडियो में मैंने आपको प्लेट सीमाएँ क्या होती है और ये कहाँ पर होती है इसके बारे में बताया था। आज हम अपसारी सीमाओं के सहारे कौन सी विवर्तनिक घटनाएँ अस्तित्व में आती है या कौन सी विवर्तनिक घटनाएँ अपसारी प्लेट किनारों के सहारे संपन्न होती है के बारे में जानेंगे। डियर लर्नर्स, अपसारी प्लेट सीमाएँ Divergent Plate Boundaries वे अवस्थितियाँ लोकेशंस हैं जहाँ दो प्लेट्स एक दूसरे से दूर जाती है। ये अवस्थितियाँ मेंटल से यानी अनुपटल से ऊपर की तरफ उठ रही संवहन धाराओं के ऊपर होती है। ये ऊपर उठती हुई संवहन धाराएँ स्थलमंडल यानी लिथोस्फीयर को नीचे से धक्का देकर ऊपर उठा देती है और इसके नीचे पार्श्व रूप से यानी लेटरली प्रवाहित होती है। यह पार्श्व प्रवाह अपने प्रवाह की दिशा के अनुरूप ऊपर की प्लेट सामग्री को प्रवाहित होने के लिए बाध्य करता है। फलस्वरूप उत्थान यानी अपलिफ्ट के शिखर यानी क्रेस्ट पर ऊपर की प्लेट खिंचाव के कारण पतली होकर टूट जाती है और ये टुकड़े एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। डियर लर्नर्स, मध्य महासागर कटकों पर यानी मिड ओशनिक रिजेस पर पृथ्वी की टेक्टोनिक प्लेट्स अपसरित होती है, यानी कि एक दूसरे से दूर जाती है। इन कटकों के सहारे कई छोटे से मध्यम आकार के भूकंप आते हैं और बहुत अधिक जलमग्न ज्वालामुखी क्रिया संपन्न होती है, क्योंकि यहाँ दो प्लेट्स एक दूसरे से दूर या अलग होती जाती है। अब हम ये जानेंगे कि अपसारी प्लेट किनारों के सहारे नवीन महासागरीय क्रस्ट का निर्माण कैसे होता है। सर्वप्रथम रिफ्टिंग यानी भ्रंशन के कारण महाद्वीप टूटकर अलग हो जाता है। एक नया मध्य महासागर कटक मिड ओशनिक रिज बनता है और सागर नितल का प्रसरण सी फ्लोर स्प्रेडिंग शुरू हो जाती है। जैसे जैसे महाद्वीप एक दूसरे से अलग होते जाते हैं, मैग्मा अनुपटल या मेंटल से मैग्मा चैम्बर में आने लगता है। मैग्मा चैम्बर एक ही स्थान पर रहता है और लगभग उसी आकार का बना रहता है, लेकिन सागरीय नितल का प्रसरण जारी रहता है या निरंतर होता रहता है।
कुछ मैग्मा स्थिर अवस्था वाले मैग्मा कक्ष के किनारों के साथ धीरे-धीरे ठंडा होकर गैब्रो का निर्माण करता है। जैसे-जैसे समुद्र नितल का प्रसरण होता जाता है, नवनिर्मित गैब्रो मैग्मा कक्ष से दूर होते जाते हैं, लेकिन मैग्मा की मात्रा को स्थिर रखने के लिए नया मैग्मा निरंतर ऊपर की तरफ आता रहता है। कुछ मैग्मा मैग्मा कक्ष के ऊपर लंबवत दरारों, वर्टिकल क्रैक्स को भरने के लिए ऊपर की ओर उठते हैं, जो ठोस होकर डाइक बनाते हैं। जैसे जैसे समुद्र नितल का फैलाव या प्रसरण जारी रहता है, वैसे वैसे डाइक का आधा भाग किनारे की ओर बढ़ता है। नया मैग्मा फिर दरार को भरने और नए डाइक बनाने के लिए ऊपर की तरफ प्रवाहित होता रहता है। कुछ मैग्मा बेसाल्ट पिलो के रूप में बाहर निकलते हैं, जो समुद्र नितल की क्रस्ट के सबसे ऊपरी भाग का निर्माण करते हैं। डियर लर्नर्स, अब हम ये जानेंगे कि मध्य महासागरीय कटकों पर क्या होता है। जैसा कि आप जानते हैं, मध्य महासागरीय कटकें वस्तुतः अपसरण प्लेट सीमाएँ हैं, जहां दो प्लेट्स के एक दूसरे से दूर जाने पर नवीन महासागरीय स्थलमंडल, न्यू ओशनिक लिथोस्फीयर या न्यू ओशनिक क्रस्ट का निर्माण होता है। जिस तरीके से ये प्लेट्स एक दूसरे के सापेक्ष प्रसरित होती है, इन प्लेट सीमाओं को प्रसरण केंद्र, स्प्रेडिंग सेंटर्स भी कहते हैं। एक संकीर्ण द्रोणी या रिफ्ट अधिकांश मध्य महासागरीय कटकों के अक्ष के साथ चलती है। रिफ्ट इसलिए बनती है क्योंकि जैसे ही प्रसरण होता है, क्रस्ट के बड़े ब्लॉक नीचे खिसक जाते हैं। यह खिसकाव या गति फ्रैक्चर यानी विभंग या दरार का कारण बनता है, जो फ्रैक्चर को जन्म देता है। इसके परिणाम स्वरूप छोटे से मध्यम आकार के भूकंपों की बारंबारता होती है। जैसे जैसे प्लेटें अलग होती है या एक दूसरे से दूर होती जाती है, एस्थेनोस्फीयर यानी दुर्बलता मंडल में ठोस मेंटल, सॉलिड मेंटल ऊपर सतह की ओर बढ़ता है। यह ऊपर उठते हुए आंशिक रूप से पिघल जाता है क्योंकि घटते दबाव के कारण अब चट्टान ठोस रूप में नहीं रह पाती है। ऐसे में पिघली हुई चट्टान, जिसे हम मैग्मा कहते हैं, संकरी नलिका के सहारे ऊपर उठती जाती है और रिफ्ट के नीचे मैग्मा कक्षों में जमा होती जाती है और अंततः महासागरीय स्थलमंडल का हिस्सा बन जाती है।
अधिकांश मैग्मा गहराई पर जम जाता है, लेकिन कुछ महासागरीय अधिस्थल यानी ओशनिक फ्लोर पर उद्गारित हो जाता है। यह उद्गारित मैग्मा जलमग्न लावे के रूप में प्रवाहित होता है। ये ज्वालामुखी उद्गार नए महासागरीय क्रस्ट का निर्माण करते हैं, जो अपसरित होती हुई महासागरीय प्लेटों का हिस्सा बनते जाते हैं। डियर लर्नर्स, मध्य महासागरीय कटकें मिड ओशनिक रिजेस अपने आसपास के महासागरीय अधिस्थल यानी ओशनिक फ्लोर से ऊपर उठी हुई होती है, क्योंकि उनमें मैग्मा के साथ-साथ अधिक गर्म और कम घनत्व के पदार्थ होते हैं। कम घनत्व वाली सामग्री और पतले लिथोस्फीयर का मतलब है कि प्लेट अपने अंतर्निहित या नीचे अवस्थित एस्थेनोस्फीयर के ऊपर तैरती है। महासागरीय अधिस्थल की ऊंचाई कटक से जैसे-जैसे दूर जाते हैं कम होती जाती है या घटती जाती है, क्योंकि समय के साथ चट्टान ठंडी होती जाती है और सिकुड़ती है। साथ ही कम घना एस्थेनोस्फीयर अधिक घनत्व वाले लिथोस्फीयर का हिस्सा बनने के लिए पर्याप्त ठंडा होता है। डियर लर्नर्स, अब हम ये जानेंगे कि क्या होता है जब अपसरण एक महाद्वीप को अलग करता है। What happens when divergence split a continent apart? Dear learners, अब आप ये जान चुके हैं कि अधिकांश अपसरण प्लेट सीमाएँ महासागरों के नीचे हैं, लेकिन एक अपसरण प्लेट सीमा Divergent Plate Boundary महाद्वीप के भीतर भी बन सकती है। यह प्रक्रिया एक महाद्वीपीय रिफ्ट उत्पन्न करती है, जैसे पूर्वी अफ्रीका में ग्रेट रिफ्ट वैली। रिफ्टिंग की प्रक्रिया सागर नितल प्रसरण का कारण बन सकती है, जिससे एक नवीन सागरीय बेसन की रचना होने लगती है। महाद्वीपीय रिफ्टिंग की आरंभिक अवस्था में भूमि सतह का व्यापक उत्थान होता है। यह उत्थान मेंटल से यानी अनुपटल से मैग्मा के ऊपरमुखी प्रवाह और इस प्रवाह द्वारा क्रस्ट को ऊपर की ओर धकेल देने के कारण होता है। उठता हुआ मैग्मा गर्म होकर महाद्वीपीय क्रस्ट के भागों को पिघला देता है। इस प्रक्रिया से अतिरिक्त मैग्मा की उत्पत्ति होती है। क्रस्ट के गर्म होते रहने से वह फैलती है, जिसके कारण से उत्थान पहले से अधिक हो जाता है। क्रस्ट का खिंचाव बड़े-बड़े क्रस्टल ब्लॉक्स के भ्रंश के सहारे नीचे गिरने का कारण बनता है। इससे महाद्वीपीय रिफ्ट का यानी भ्रंश घाटी का निर्माण होता है, जैसे कि ग्रेट रिफ्ट वैली में हुआ है। नीचे की ओर गिरे ब्लॉक्स एक बेसिन का निर्माण करते हैं, जिसमें अवसादों के निक्षेपण और जल के एकत्रीकरण से झीलों का निर्माण हो जाता है।
डीप या गहरी रिफ्टिंग के कारण एस्थेनोस्फीयर की ठोस मेंटल सामग्री ऊपर की ओर प्रवाहित होती है और आंशिक रूप से पिघल जाती है। परिणाम स्वरूप मैग्मा सतह के नीचे ठोस होकर जम सकता है या ज्वालामुखियों और लंबे विदरी उद्गार लॉन्ग फिशर्स द्वारा सतह पर उद्गारित हो सकता है। पूरी की पूरी क्रस्ट एक दूसरे के विपरीत दिशा में खींचने के कारण पतली हो जाती है और समय के साथ मध्यवर्ती रिफ्ट ऊंचाई में कम हो जाती है। रियो ग्रांडे रिफ्ट, जो न्यू मैक्सिको से होकर उत्तर दक्षिण में विस्तृत है, अपने शुरुआती चरणों में महाद्वीपीय रिफ्ट का एक अच्छा उदाहरण है। एक प्राचीन उदाहरण मिड कॉन्टिनेंटल रिफ्ट है, जो उत्तर मध्य संयुक्त राज्य अमेरिका के बड़े भाग पर विस्तृत है। रिफ्टिंग के निरंतर होते रहने से महाद्वीप दो अलग टुकड़ों में विभाजित हो जाता है और एक संकरी सागरीय बेसिन का निर्माण सागर नितल प्रसरण प्रक्रिया के शुरू हो जाने से हो जाता है। सकरा लाल सागर रेड सी इसका एक आधुनिक उदाहरण है जो अफ्रीका और अरब प्रायद्वीप के मध्य बना है। जैसे जैसे महाद्वीपों के किनारे सक्रिय प्रसरण से जुड़े ताप से दूर होते जाते हैं, पतली क्रस्ट ठंडी होती जाती है और ऊंचाई में कमी आती जाती है। अंततः यह ऊंचाई समुद्र तल से भी नीचे हो जाती है। ऐसा होने से महाद्वीपीय सीमांत प्लेट सीमा नहीं रह जाता है। डियर लर्नर्स, एक महाद्वीपीय किनारा जिसमें विवर्तनिक गतिविधि का अभाव होता है उसे निष्क्रिय मार्जिन यानी पैसिव मार्जिन कहा जाता है। निरंतर समुद्री तल के प्रसरण के साथ महासागर बेसिन उत्तरोत्तर चौड़ा होता जाता है और अंततः आधुनिक अटलांटिक महासागर की तरह एक विस्तृत महासागर बन जाता है। अटलांटिक महासागर बेसिन का निर्माण तब हुआ जब उत्तर और दक्षिण अमेरिका यूरोप और अफ्रीका से अलग होते गए। अटलांटिक के दोनों किनारों पर महाद्वीपीय किनारे वर्तमान में निष्क्रिय मार्जिन है, पैसिव मार्जिन है, जिसमें विवर्तनिकी गतिविधियों का अभाव है। अटलांटिक महासागर के मध्य में कटक के सहारे सागर नितल का प्रसरण आज भी जारी है, इसलिए अमेरिका यूरोप और अफ्रीका से दूर होता जा रहा है। पूर्वी अफ्रीका और आसपास के समुद्र महाद्वीपीय रिफ्टिंग के विभिन्न चरणों का प्रदर्शन करते हैं। यहाँ अरब प्रायद्वीप का निर्माण करते हुए महाद्वीप का एक टुकड़ा अफ्रीका से दूर हो गया है और दूसरा टुकड़ा संभवतः ऐसा ही करने के प्रारंभिक चरण में है। रिफ्टिंग का प्रारंभिक चरण पूर्वी अफ्रीकी रिफ्ट के साथ शुरू हुआ। एक लंबी महाद्वीपीय रिफ्ट जो लाल सागर के पास से शुरू होती है और मध्य अफ्रीका तक फैली हुई है। रिफ्ट एक ऊंचे या उत्थित क्षेत्र के भीतर है और इसमें कई अलग-अलग खंड हैं, जिनमें से प्रत्येक में एक नीचे की ओर रिफ्ट है। रिफ्ट के कुछ हिस्सों में बड़ी झीलें हैं।
लाल सागर सागर नितल प्रसरण के शुरुआती चरण को दर्शाता है। यह लगभग 50 मिलियन वर्ष पूर्व आरंभ हुआ था, जब अरब प्रायद्वीप अफ्रीका से रिफ्टेड होकर अलग हो गया। लाल सागर का निरंतर प्रसरण हो रहा है और यह धीमी गति से चौड़ा भी हो रहा है। पूर्वी अफ्रीकी रिफ्ट स्थलाकृतिक रूप से इसके किनारों की तुलना में नीची या कम ऊंची है, लेकिन इसमें कई सक्रिय ज्वालामुखी हैं। इथोपिया के अफार क्षेत्र में ज्वालामुखी उद्गार विशेष रूप से आम है, जहां स्थित रिफ्ट लाल सागर से जुड़ी हुई है। अफार क्षेत्र पृथ्वी पर सबसे अधिक ज्वालामुखी सक्रिय क्षेत्रों में से एक है।